केलंडर हमेशा तारिक को बदलता है पर एक दिन ऐसे तारिक भी आती है कि जो केलंडर को ही बदल देती है इसलिए सब रख बक्थार किसी का आता है जो आपको गलत समझते हैं उन्हें समझाने में समय ना वैर्थ करें क्योंकि नजर का ओप्रेशन हो सकता है नजरिया का नहीं आपका समय कहां जा रहा है इस पर ध्यान देना सुरू करें क्योंकि सफ़क्ता पानी के लिए समय अति महत्पून है जो यह सोचता है कि कल से सुरू करेंगे वो कभी काम्याब नहीं हो पाता है जीवन कठिन तब लगता है जब हम स्वयम को बदलने की उपेक्चा प्रेसितियों के बदलने का प्रयास करते हैं सही दिशो और सही समय का ज्यान ना हो तो उपता हुआ सूरज भी डूपता हुआ दिखता है अवाई अगर मौसम का रुप बदल सकती है तो दुआए भी मुसिबत के पल बदल सकती है इसलिए दुआ दो और दुआ लो लरो सत के लिए और तुम सत हो जाओगे बिक्स में प्रतिदीन पानी देना होता है लेकिन फल मौसम अनुसार ही आते हैं इसलिए जीवन में धैरी रखो क्योंकि हर काम समय पर ही होता है जीवन किसमत से चलती है, दिमाग चलती है तो विर्बल बात्सा होता बीती बातों को बार बार याद करके शोप मनाना नई मुसीवत बुलाने जैसा है जो हमारी किसमत में नहीं है उसके लिए सिकायद करना बेकार है कुछ नहीं से कुछ भी नहीं आएगा यानि सफल होने के लिए उस दुशा में काम करना जरूरी है महंगे उफार से ज़्यादा महत्पुर्ण है जिने उफार दे रहे हैं उनका सम्मान हो कुछ भी अच्छा या बुरा नहीं होते हैं हमारी सोच उसे अच्छा या बुरा बनाती है जो बैक्ति दूसरे के बिना किसी भी स्वाच्पुन उद्देश से मदद करता है वह असल में खुद के लिए अच्छे का निर्मान कर रहा होता है बादुर वह नहीं है जो भैबीत नहीं होता है बलकि वह है जो इस भैब को परास करता है क्योंकि कोई आपको नफरत के बारे में पढ़ाता नहीं है इसलिए नफरत एकदम शुद बिना मिलावट के रह गई है जब कोई आपसे नफरत करता है आप भरुशा कर सकते हैं वह आपसे नफरत करता है जब आप अलग है तो पूरी दुनिया अलग है यह दूसरी दुनिया बनाने का सवाल नहीं है यह केबल एक अलग आप बनाने का नहीं है